Thirty days computer literacy workshop. उनमें से आज तेरहवें दिन का आकलन प्रश्नोत्तरी को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। जो assessment में प्रश्नों को पूछा गया है, उन प्रश्नों को हमारे लिए जानना आवश्यक है, क्योंकि कंप्यूटर से संबंधित आगे आने वाले समय में बहुत ही आवश्यक जानकारियाँ हमें अर्जित करनी पड़ेंगी। साथ ही साथ हमें अपनी नॉलेज के लिए, बच्चों की नॉलेज के लिए, क्योंकि आगे भविष्य को देखते हुए ही ये तीस दिवसीय प्रशिक्षण यहाँ पर चलाया जा रहा है। जिन लोगों ने भाग लिया है वो तो अच्छा है, जिन्होंने अभी तक इसमें भाग नहीं लिया, यानी कि जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है इस कोर्स को, तो उनके लिए ये जो वीडियोज हम बना रहे हैं वो बहुत ही आवश्यक हैं, उन्हें आप ज़रूर देखते रहें, क्योंकि इनमें चुनिंदा assessment प्रश्नोत्तरी होती है। तो शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और देखते हैं कि किस किन प्रश्नों को इसमें शामिल किया गया है तेरहवें दिन। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप देख रहे हैं DailyGrow यूट्यूब चैनल और आज हम लोग देखते हैं इस प्रश्नोत्तरी को। तो इसमें सबसे पहला जो प्रश्न पूछा गया है, ईमेल भेजने के लिए आपके पास होना चाहिए। तो इसमें चार विकल्प दिए गए हैं, ईमेल प्राप्त करने वाला का email address, internet connection, modem या टेलीफोन, उपरोक्त सभी। तो इसमें से जो सही विकल्प होगा वो उपर्युक्त सभी, यानी कि चौथा विकल्प इसका सही होगा। इसको हम क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद में अब हम आगे बढ़ते हैं। तो इसके बाद में देखते हैं दूसरा प्रश्न जो लिखा है, सही वेबसाइट है, the right website is W W dot Rediff dot com, दूसरा है W W slash Rediff dot com और तीसरा है W W slash Rediff com और चौथा है W W W slash Rediff dot com. तो जो सही वेबसाइट का रूप होता है वो डब्लू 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 डॉट, उसके बाद में जो भी नाम हो वेबसाइट का, जैसे हिंदी मार्ट्स डॉट कॉम या अमेजन डॉट कॉम, इस प्रकार से होता है। तो इसलिए इसका पहला उत्तर सही है। गूगल क्रोम है, तो गूगल क्रोम क्या है? Search engine, web browser, database, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो गूगल क्रोम, क्रोम एक ब्राउज़र है, तो ये वेब ब्राउज़र हम कह सकते हैं, यानी कि इस प्रश्न का दूसरा उत्तर सही होगा। तो इसको क्लिक करते हैं, उसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न इसमें क्या पूछा गया है उसको देख लेते हैं। इंटरनेट पर विभिन्न वेबसाइटों पर आप आकर या जाकर उनकी सेवाएं ली जाती हैं। ब्राउज़र प्रोग्राम की मदद से, इंटरनेट की मदद से, डाटाबेस की मदद से, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो ये यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं। तो जब इंटरनेट पर विभिन्न जो वेबसाइट है उनमें हम लोग ब्राउज़र प्रोग्राम की मदद से भाग लेते हैं। इसके बाद में सर्च इंजन है, जहाँ पे हम जा कर के विभिन्न प्रकार के प्रोग्राम्स, वीडियोज़, पीडीएफ्स, कोई टॉपिक्स, कंटेंट सर्च करते हैं तो वो सर्च इंजन कहलाते हैं। Google dot com, Bing dot com, Yahoo dot com, ये सभी यानी कि तीनों ये सर्च ब्राउज़र हैं। उसके बाद में एक और अगला प्रश्न आ जाता है और यहाँ पर बस ये तो यही पूछा गया है कि आपको पसंद आया, क्या आप प्रशिक्षण को सीखी गई जानकारी को अपने शिक्षण में प्रयोग करेंगे? हाँ करेंगे। तो इस प्रकार से आपने देखा ये बहुत ही आसान से सवाल या कठिन से सवाल यदि आपकी जानकारी में है तो ये आसान सवाल है, जबकि आपकी जानकारी में यदि नहीं थे तो ये आपके लिए कठिन सवाल लग सकते हैं। तो आप पूरा डिटेल भर देंगे, उसके बाद में यहाँ से सबमिट करेंगे। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो यहाँ से आपका लिख करके आ जाएगा your response has been recorded. तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।